मेरे अजीज दोस्तों और बुजरगों फिर हम ये भी जेखते हैं कि हमारे वजीरियाजम अमेरीका गए है वजीरियाजम अमेरीका गए हमको उस पे कोई इतराज नहीं है हम भी चाहते हैं कि भारत इंडिया और यूएसे के तालुकात और अच्छे हो अब तो हम मगर हमारे वजीरियाजम जब अमेरीका में थे तो दो बातों का मुझे बायतराज है अममन अगर कोई मुल्क का वजीरियाजम फॉरेंटूर पर जाता है उस पर तफसरा करना ठीक नहीं है मगर वजीरियाजम बदानमंत्री मोडी मैं मजबूर हूँ आपकी बात को यहां पर रखने के लिए एक यह कि नरेंदर मोडी ने पहली पर उसौंफेंस नौव साल में मीडिया के साम में आकर की नौ साल में कोई मीडिया उनसे सवाल नहीं कर सकता था कोई मीडिया के लोग नहीं हाँ वो एक सेलेक्टेड मीडिया का गुरूप है जैसा एक इंटर्व्यू लेने वाले पुछा मोडी जी आपको आम पसंद है क्या अपनी के पसंद है ये चूसने के पसंद है पलसती था पिर एक एंग एक रिपोर्टर कुछ है आप अपने जेब में बटवा रखते कही कुछ दरी को धिंगाना होना इस समय ने मगर वहां की एक रिपोर्टर ने वाल स्ट्रीट जर्नल के रिपोर्टर ने भारत के वजीरियाजम से जो सवाल किया जेसके पधानमंत्री मुझे बड़ी तकलीफ हुई बड़ी पीड़ा हुई कि इस तरह से आप से सवाल किया गया कि आप नौ साल से भारत के वजीरियाजम पधानमंत्री हैं तीन सो इंपी आप के पास हैं और आप से सवाल करने वाला ये सवाल करता है कि क्या आप भारत के मुसल्मानों के लिए भारत के मुसल्मानों के लिए उनकी तकलीफ को दूर करने के लिए आप क्या काम करेंगे और freedom of expression के लिए आप क्या करेंगे देश के पदान मंत्री मैं खुश होता अगर आप से सवाल होता कि आप उस देश से आते हैं जहां पर 50 पीस अबादी भारत की 28 साल के दोजवानों पर मुश्तमिल है मैं खुश होता इस बाग से कि अगर रिपोर्टर आप से सवाल करती कि बताएं मेकिन इंडिया में आपने क्या क्या बनाया मैं खुश होता अगर रिपोर्टर आप से पूश्टी कि क्या आप ने पैंस ट्रिलेन अकानमी के उस टर्गेट को हासल कर लिया मैं खूश होता अगर उस फॉरेंड रिपोर्टर आप से बोलती के भारत में इंफलेशन कम करने के लिए आपने क्या किया मैं खूश होता अगर रिपोर्टर आप से पूशती के पूरी दुनिया में सबसे स्यादा बेरोज़गार अगर नौजवान है तो भारत में उसकी बेरोज़गारी के लिए आप क्या किये मगर उस रिपोर्टर ने نौ साल के वजीर-अज़म तीन सो एमपी रकने वाले वजीर-अज़म से पूछए मुसलमानों की तकलीफ को दूर करने के लिए आप क्या कर रहें प्रिडम ऑब एक्स्प्रेशन के लिए क्या कर रहें तो हमारे वजीर-अज़म ने कहे दिया तीन सो चर्चिस को जला दिया गया क्या वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं है तीन सो चर्चिस मरीपूर में जला दिये गए क्या उत्तरकाशी में मुसल्मानों से नहीं कहा गया कि छोड़ कर भाग जाओ तुम्हारा बाइकार्ट किया जाएगा ये डिस्क्रिमनेशन नहीं है वजिर आजम क्या आपका डिल्ली का इंपी नहीं कहा कि मुसल्मानों से कोई खरीदो फरोग मत करो क्या ये डिस्क्रिमनेशन नहीं है वजिर आजम क्या आपने सी डबलो का खानून मजब की बुनियाग पर नहीं बनाया क्या ये डिस्क्रिमनेशन नहीं है माइनरेटी वेलफेर का बजट आपने 40 पीसद कम कर दिया क्या ये डिस्क्रिमनेशन नहीं है आपने मौलान अजाद फेलोशिप को खटम कर दिया अलसंग एक समाज के लिए अब कोई मुसल्मान बच्चा फेलोशिप और पीएशडी नहीं कर पाएगा क्या ये डिस्क्रिमनेशन नहीं है बदान मंत्री डिस्क्रिमनेशन यहीं भी है कि आपके 306 अमपी में एक मुसल्मान अमपी नहीं डिस्क्रिमनेशन यहीं है कि आपके पास एक मुसलिम मिनिस्टर नहीं बदान मंत्री पिर आपने क्यों कहा ये मुझे बड़ी तकलीफ हुई कि आप से इस तरह का सवाल वाल स्ट्रीट जर्नल के जर्नलिस्ट ने कर दिया हम तो अमीद करेंगे कि भारत के जर्नलिस्ट भी पपाजी से इस तरह का सवाल करेंगे करेंगे नहीं करेंगे नहीं मालूम मगर अफसोस हुआ देश के पदान मंत्री आप से इस तरह का सवाल हुआ दूसरी बात जो देश के पदान मंत्री वजीर आजम ने वहां की कांगरेस को तक्रीर की जिसमें अमेरिका के पार्लिमेंट कांगरेस और सेनेटर्स बैठे हैं उसमें प्रेमिनिस्टर ने का कि हम को 75 साल की आजादी 1000 साल की घुलामी के बात मिली देश के पदान मंत्री आप क्यूं ये जूट बोलते हैं कि 75 साल की आजादी 1000 साल की घुलामी के बात आप बोलते मिली हैं तो पिर देश के पदान मंत्री आप ये बताओ कि अगर 75 साल की आजादी जो हम को मना रहें 1000 साल की घुलामी से मिली तो फिर अंग्रेश तो 200 साल उकूमत किये न, क्या मराथा लोगों की हुकूमत नहीं थी, क्या पेस्वाओं की हुकूमत नहीं थी, क्या चोलाज की हुकूमत नहीं थी, क्या विजे नगरा की हुकूमत नहीं थी, क्या यादवा होसला की हुकूमत नहीं थी, क्या एक गुलाम जिसका नाम मलेकंबर है उसकी उकुमत नहीं थी अदाल मंतरी आप कहां बोल जाते हैं आप काली एक ही आँख से देखते बस्वदिग्या हो नहीं थे